यूक्रेन पर रूस के हमले के बाद भारतीय छात्र किसी भी तरह घर पहुँचने का प्रयास कर रहे हैं। इसी बीच हरियाणा के पानीपत जिले की रहने वाली लीशा वर्मा मंगलवार को यूक्रेन से अपने घर तहसील कैंप पहुँची, जहाँ पहुँचने के बाद अपनों के गले लग वो भावुक हो गई। उसे वहाँ के मौजूदा हालात बताए और कहा कि यूक्रेन से फ्लाइट बंद हो चुकी थी, हमारी इंडियन एम्बेसी ने मदद की, हमें बस के जरिए हंगरी बॉर्डर पहुँचाया गया। निशा ने बताया कि हमारी बस पर इंडिया का फ्लैग था, इसलिए बॉर्डर तक किसी ने नहीं रोका। निशा ने बताया कि उनके दोस्त लगातार उनसे मदद मांग रहे हैं, इसलिए निशा ने भारत सरकार से छात्रों की मदद में तेजी लाने की बात कही। वहीं निशा के पिता ने बेटी के घर पहुँचते ही एक व्हाट्सएप ग्रुप बनाया है, जिसमें वो यूक्रेन में फंसे बच्चों की मदद करने का हर संभव प्रयास कर रहे हैं। यूक्रेन पर रूस के हमले के दौरान खार्किव में गोलीबारी के दौरान एक भारतीय छात्र की मौत हो गई। छात्र की मौत के बाद तमाम सियासी दलों ने केंद्र सरकार पर निशाना साध दिया है। नागौर सांसद और राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी के संयोजक हनुमान बेनीवाल ने कहा है कि अगर केंद्र सरकार समय रहते सचेत होकर यूक्रेन से भारतीय छात्रों को निकासी कर लेती तो आज हजारों की जान पर संकट नहीं मंडराता। सांसद हनुमान बेनीवाल ने कहा कि अब तक 2000 से भी कम छात्रों को वहाँ से भारत लाया गया है, जबकि यूक्रेन के अलग-अलग हिस्सों में 20,000 से ज्यादा छात्र राजस्थान सहित अन्य राज्यों के हैं। उन्होंने कहा कि यूक्रेन में भारत के एक छात्र की मृत्यु हो जाना भी केंद्र की नाकामी का हिस्सा है, क्योंकि सरकार uttar pradesh सहित अन्य राज्यों के चुनावों में व्यस्त थी।